हेलो गाइज, वेलकम तो टैसेट क्लासेज इंगलिश विद मॉनिका आज हम पढ़ेंगे दा थर्ड लेविल आपकी विस्टर्स बुक का ये फर्स चैप्टर है दा थर्ड लेविल डेटिन बाई जैक फिनी जैक फिनी के अगर हम बात करें तो जैक फिनी एक ऐसे ऑथर है जिनके ज़ादतर वर्क या तो साइटिफिक हैं या फिर थर्लर है तो हमारी ये ज़े स्टोरी है न थर्ड लेविल ये भी एक थर्लर है एक सस्पेंस थर्लर है इसको पढ़ने में आपको बहुत मज़ा आने वाला है ये बहुत interesting story है और इसको समझने के लिए आपको बहुत ध्यान से मेरा वीडियो सुनना पड़ेगा देखना पड़ेगा बहुत patient से आप सुनिये और समझिये कि इसमें हो कह रहा है ये बहुत ही interesting story है तो आएए शुरू करते हैं before you read have you ever had any curious experience which others find hard to believe क्या आपने कोई ऐसा curious experience किया है जिस पर दूसरों को विश्वास करने में बहुत मुश्किल होई हो कभी ऐसा हुआ है आपके साथ क्यूंकि जिस चीज का हमने experience किया है कोई ऐसी चीज जो unbelievable है और जब हम आके किसी दूसरों को बताएंगे तो वो क्या कहेगा नहीं ऐसा नहीं हो सकता तो ऐसा ही कुछ इस story में हुआ है the third level में इसमें एक 31 year का Charlie नाम का यूवक है वो हमको ये story नरेट कर रहा है वो अपना experience बताता है the third level का और ये third level किस चीज का है the grand central station का third level है जहां पर वो जा कर आया है लेकिन reality में क्या है reality में वहाँ पर सिर्फ दो ही level है दो ही मनजिल है और वो third level पर जा की आया है तो देखिए वो कैसे अपना experience हम से share करता है वो कैसे हमको बताता है कि वहाँ पर क्या क्या हुआ उसने क्या क्या देखा तो आईए शुरू करते हैं line by line हिंदी में इसका explanation the president of the new york center and the new work new heaven and hard for railroad will swear on a stake of time table that there are only two जैसा कि मैंने आपको शुरू में बता दिया कि इसमें Charlie नाम का जो लड़का है वो हमको बता रहा है कि third level वहाँ पर है तो वो क्या बोल रहा है वो ये कह रहा है कि new york center और new york new heaven और hard for railroad के जो presidents हैं वो अपने time table का जो stack है time table का जो धेर है उनका उसकी कसम खाके वो बोल सकते हैं कि वहाँ पर सिर्फ दो ही level है बट I say there are three लेकिन मैं कहता हूं कि वहाँ पर दो हैं उन्होंने ऐसा क्यूं कहा कि swear on a stack of time table क्यूंकि ये जो railway के करमचारी होते हैं उनके लिए सबसे अच्छी बात क्या होती है कि उनका time table ठीक चले उनकी train time पर आए अगर time पर नहीं आई है तो उनके लिए सब बेकार है वो पाप है उनके लिए है ना ये यहाँ पर एक मुहावरा यूज हुआ है बच्चो swear on a stack of time table की जगे होना चाहिए था swear on a stack of viable ये एक मुहावरा है तो उन्होंने यहाँ पर एक थोड़ी सी comic स्थिती पैदा कर दी और क्या कहा उन्होंने swear on a stack of time tables की वो लोग अपने time table की कसम कहा के कह सकते हैं कि वहाँ पर दो ही station है लेकिन मैं क्या कहता हूँ कि वहाँ पर तीन है because I have been on the third level of the grand central station क्योंकि मैं grand central station के third level पर तीसरी मंजिल पर जा चुका हूँ मैं होके आया हूँ वहाँ पर इसलिए मैं इतने विश्वासते कह रहा हूँ Yes, I have taken the obvious step मैंने बहुत सही कदम उठाया आप देखो रहने सही कदम क्या उठाया है Yes, I have taken the obvious step I talked to a psychiatrist friend of mine among others मैंने औरों के से बात करने के अलावा मैंने क्या किया मैंने अपने एक psychiatrist friend से बात की क्यूं? क्यूँकि उनकी बात पर कोई विश्वास नहीं कर रहा था तो उनको भी लगने लगा कहीं मैं यह मेरे अंदर ही तो कोई गर्वर्ड नहीं हो कही है मैं थर्ड लेविल की बात कर रहा हूं कोई विश्वासी नहीं करना यह लोग तो कसम खा की भी बोल रहे हैं कि वहाँ पर दो ही हैं लेकिन मैं कह रहा हूं टीन हैं तो इसलिए उन्होंने क्या किया अपने साइकेट्रिस फ्रेंड से बात की मैंने उसको ग्यान सेंटर स्टेशन के थर्ड लेविल के बारे में बताया एंडी सेट इट वॉज वेकिन ड्रीम विश्वल्फिल्मेंट और उसने मुझे क्या कहा कि यह एक क्या है तुम्हारा दिवास वपन है दिवास वपन क्या मतलब दिन में देखा हुआ सपना यानि आ आपका अंदर को यसी एक्षा दवी हुई है उसको पूरा करने के लिए आप इस तरीके की मनगडंत कहानी बना रहे हैं वो ऐसा कहना चाहरा है उसके फ्रेंड ने इस तरीके से उसको बूला है ना तो अब वो क्या कहते है आके देखिए इट वास वेकिंग डियूम ड्रीम wish fulfillment उसके दोस ने कहा आप देखिए he said I was unhappy उसने कहा कि मैं खुश नहीं था मैं खुश नहीं हूँ शायद मैं दुखी हूँ वो यह कहना चाहरा है that made my wife kind of mad इस बात ने मेरी पत्नी को बिलकुल पागल सा कर दिया यानि उसको बहुत बुरा लगा उसने लगा कि शायद ये मे the modern world is full of insecurity लेकिन उसने बाद में क्या किया explain किया उसने ये समझाया कि मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो modern world है वो कैसा है insecurity से भरा हुआ है असुरक्षा से भरा हुआ है है na full of insecurity, fear, war, worry and all the rest of it and that I just want to escape उसने क्या कहा कि ये जो modern world है आधुनिक संसार है वो असुरक्षा, डर, लड़ाई और चिंता, ऐसी ही बहुत सारी चीजों से भरा हुआ है और मैं क्या कर रहा हूँ, मैं केवल इनसे बच निकलना चाहता हूँ है न, मतलब मैं इनसे बचना चाहता हूँ, इसलिए इतनी imaginary conditions पैदा कर रहा हूँ, मैं इसलिए इस तरीके की मनगणत बातें बोल रहा हूँ, वो ऐसा कह रहा है well, who doesn't, अब वो करा ठीक है, कौन नहीं चाहता, कि मतलब इतनी सारी परेशियान है जीवन में होती है, modern world में हैं, तो इनसे से कौन नहीं निकलना चाहता everybody I know wants to escape, मैं जितने भी लोगों को जानता हूँ, वो सब बचना चाहते हैं, मेरे दोश्त हैं, रिस्तेदार हैं, आसपास के जितने भी लोग हैं, वो सभी बचना चाहा रहे हैं but they don't wander down into any third level at Grand Central Station, लेकिन हर आदमी जिसको मैं जानता हूँ, वो बचना चाहता है, परन्तु वो तो Grand Central Station के नीचे की किसी तीसरी मंजिल पर नहीं भटकते हैं, मतलब उन्हें तो कभी वो Grand Central Station की तीसरी मंजिल नहीं मिली, यह कि मुझे ही क्यों मिली, मतलब वो उन्होंने उ मैं दिवास अपने डेखना हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, but that's the reason, लेकिन यही कारण है, he said, उसने कहा, उसने क्या का, कि भाई कारण तो यही है, and my friend all agreed, और मेरे जितने भी दोस्ते वो सब क्या हुआ, उससे agree करते हैं, सब सहमत हो गए कि हाँ यही बात है, everything point to it, they claimed, उन्होंन इसी तरफ इसारा करते हैं, अब बताएं कि क्या चीज है, अब वो example देते हैं, क्या बताते हैं वो, my stamp collection, for example, that's a temporary refuse from reality, अब वो क्या बता रहे हैं, कि example के तौर पर मेरा ticket collection करना, वास्तविक्ता से भागने का एक क्या है, temporary आश्रे है, मैं जो है, वास्तविक्ता से भाग रह हूँ, इसलिए ticket collection में लग जाता हूँ, well, maybe, उसने का ठीक है, चलो ऐसा मान लेते हैं, कि ऐसा है, है ना, चलो ऐसा कुछ है, चलो मान लेते हैं, it may भी ऐसा हो सकता है, but, my grandfather didn't need any refuse from reality, लेकिन मेरे दादाजी जो है, उनको तो किसी reality से भागने की जरूद नहीं थी, है ना, कि सी भी reality से बचने की जरूद नहीं थी, किसी भी बास्विक्ता से भागने की कोई आविशक्ता नहीं थी, क्योंकि, things were pretty, nice and peaceful, in his day, लेकिन उनके टाइम में, जो चीजें थी, वो कैसी थी, बहुत ही अच्छी थी, प्यारी थी, शांत पूर्ण वातावरन था, है ना, in his day, from all I here, जितना की मैंने सुना है, उस समय तो सब कुछ बहुत अच्छा था, ठीक है, and he started my collection, और उन्हीं वही थे, जिन्होंने मेरा ये ticket collection शुरू करवाया था, ठीक है, it's a nice collection, अब वो क्या बता रहे है, कि जो है, ये बहुत अच्छा collection है, मेरे पास, जो है, blocks of four of practically every US issue, first day cover, अब first day cover क्या होता है, वो हम आगे पढ़ेंगे, आपको समझाएंगे, क्या होता है first day cover, अभी आप यहाँ पर इतना ही समझिए, कि blocks of four of practically every US issue, first day cover, and so on, क्या कहे रहे हैं वो, कि जो है, मेरे पास बहुत अच्छा collection है, और US के जो भी tickets वहाँ से issue होती है, उनका four का एक blocks, यानि चार टिक्टों का एक समझ, पहले दिन ही, मुख प्रस्ट, और ऐसे ही सब कुछ, जो हम जानते हैं, है न, ऐसा ही सब कुछ, यानि first day, first cover, जो है, हम लोग अपने पास होते कि हमारे पास क्या होता था, block of four, यानि चार टिक्टों का समझ, first day cover, यानि first day जो issue होते थे, वो हमारे पास होता था, first day cover क्या होता है, यह हम आगे समझेंगे, ठीक है, President Roosevelt collected stamp to, you know, आप जानते हैं कि जो राष्टपती थे, Roosevelt, वो भी टिकेट का, जो है, collection करते थे, वो भी टिकेट, जो है, संग्रे करके रखते थे, यह उनकी hobby थी, तो, टिकेट कलेक्ट करना कोई ऐसी बुरी बात नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है, वो President भी ऐसा करते थे, उन हुआ क्या था, ठीक है, क्या बता रहे हैं, कि जो Grand Central Station पर हुआ था, उसके बारे मैं वो बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं, वन नाइट, लास्ट समर, I work late at the office, एक बार गर्मियों में, एक दिन रात को क्या हुआ, मैंने office में देर तक काम किया, ठीक है, I work late at the office, I was in a hurry to get uptown to my apartment, so I decided to take the subway from Grand Central, because it's faster than the bus, तो मैंने ये निश्चे किया, कि मैं अपने घर जाने के लिए, अपने फ्लैट पर जाने के लिए, मैं बस ना लेके, क्या लूँगा, सब्वे लूँगा, और मैं कहां चला गया, Grand Central Station पर चला गया, ठीक है, तो इसलिए उन्होंने ये निश्चे कर लिया, कि अब हम बस से नहीं जाएंगे, और हम सब्वे से जाएंगे, इसलिए वो कहां चले गए, Grand Central Station पर चले गए, ठीक है, Now I don't know why this should have happened, अब वो कह रहे हैं कि मैं नहीं जानता कि ये जो है, सब कुछ क्यों हुआ, क्या हुआ, ये मुझे कुछ नहीं पता, वो कह रहे हैं, To me, मेरे साथी क्यों हुआ है, Now I don't know why this should have happened to me, ये सब कुछ मेरे साथी क्यों हुआ, I am just an ordinary guy, मैं एक बहुती साधरन सा इंसान हूँ, नेम चारली, मेरे नाम चारली है, 31 years, ये मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, कि मैं एक बहुत साधरन सा इंसान हूँ, और मेरा नाम चा ठीक है, And I was wearing a tan garbardine suit and a straw hat with a fancy band, अब वो बता रहे हैं कि मैंने क्या पहन रखा है, मेरा पहनावा कैसा है, कि मैं जो है, मैंने एक भूरे रंग का garbardine या gabardine का suit पहना हुआ है, ठीक, एक लंबा सा कोट होता है, उसको बोलते हैं, ठीक है, gabardine बोलो, gabardine बोलो, ये pronunciation के ठीक है, तो वो मैंने पहन रखा है, और मैंने क्या किया है, एक मैंने हैट पहन रखी है, कैसी जूट की बनी हुई है, वो मैंने पहन रखी है, और उस पर एक fancy band लगा हुआ है, I passed a dozen men who looked just like me, मेरे ऐसे बहुत से लोगों से dozen, यानि बहुत सारे दर्जनों लोग ऐसे थे, ज I wasn't trying to escape from anything, और मैं किसी चीज से बचना नहीं चाहता था, और वो बता रहे हैं कि मैं किसी चीज से बचना नहीं चाहता था, जैसे तुम कह रहे हैं कि तुम escape कर रहे हैं चीजों से इसलिए तुम ऐसी कहानी बना रहे हो, तो वो बता रहे हैं कि मेरे साथ हुआ गया था, मैं इतनी सी बात थी कि मैं लोईसा के पास पहुचना चाहता था. I turned into Grand Central from Vendervilt Avenue and went down the step to the first level where you take trains like the 20th century. Vendervilt Avenue से मैं Grand Central के लिए मुड़ा ठीक है? और सीडियों से होता हुआ पहली मंजल यानि first level पर पहुच गया जहाँ पर 20th century जैसी train मिलती थी. यानि जहाँ से 20th century की train पकड़ी जाती थी, वह वहाँ पर पहुच गया. ठीक है? Then I walked down another flight to the second level. फिर मैं क्या किया? नीचे की तरफ गया, दूसरे धलान से होते हुए. वहाँ पर क्या था? दूसरी मंजल पर पहुच गया हुए. where the suburban trains leave from. और जहाँ से suburban trains जो है, मिलती थी. यानि उसको कहा जाना था, town के बाहर जाना था. टो suburban trains वहाँ पर मिलती थी, वहाँ पर वह पहुच गया. dug into and asked doorway heading for the subway and got lost और वो कैसे होता हुआ पहुचा वहाँ पर उन्होंने क्या किया एक ऐसा डोर था कैसा डोर जो उपर से गोल था semi circle type का इसका दरवाजा होता है वहाँ पर सिर जुका कर उन्होंने enter किया है ना जो कहा जा रहा था सब्वे की तरफ जा रहा था जहां से वह सब्वे यानि वह सुरंग वाली जो रेल होती है टनल में जो चलती है उसकी तरफ वह रास्ता जा रहा था और क्या हुआ and got lost और मैं रास्ता भूल गया और वह खो गए वहां पर उस टनल में जाने के वाद वह खो गए that's easy to do और ऐसा करना बहुत आसान था यानि खोना बहुत आसान था I have been in and out of Grand Central hundred of times अब बता रहे हैं कि मैं सो वार यहां पर आ चुका हूँ यानि सेकड़ों वार वह यहां पर आ चुके हैं लेकिन क्या होता है but I am always bumping into new doorways and stairs and corridors और वो क्या बता रहे हैं परंतु हमेशा क्या होता है उनको नए रास्ते मिलते हैं सीडिया मिलती हैं और नए corridors मिलते हैं हर बार ऐसा होता है और वो उसमें आके गुम हो जाते हैं अब वो अपने संग जो incident हुए थे इस तरीके के वो बताएंगे अब एक funny incident हुए उनके संग क्या बताया है उन्होंने कि once I got into a tunnel about a mile long and came out in the lobby of the Roosevelt hotel एक बार में एक मील लंबी टनल में गुसा और Roosevelt hotel के कहां पर पहुँचा लॉबी में पहुँचिया वेटिंग रूम जहां होता है वहां पर मैं जाकर पहुँचा यानि वो वहां से चले station से चले और निकले कहां पर जाके Roosevelt hotel की लॉबी में अब एक और incident बता रहे हैं वो another time I came up in an office building on 46th street 3 blocks away और एक बार मैं 46th street पर इस तित एक office की इमारत में पहुच गया जो कहां थी 3 blocks दूर थी वहां पर पहुच गया यानि इसकी tunnel में होते होते मैं कहीं भी पहुच जाता था आप वो आगे बताएंगे वो कहते हैं sometimes I think grand central is growing like a tree कभी-कभी मैं सोचता हूं कि जो grand central station है वो एक पेड़ की तरह बढ़ रहा है pushing out new corridors and staircase like roots और इसमें से नए corridors और सीड़ियां जड़ों की तरह निकल रही है जैसे पेड़ की जड़ों निकलती है दूर दूर तक फैल जाती है ऐसी उन्हों ने कहा कि grand central जो railway station है उसकी roots निकल रही है there is probably a long tunnel that nobody knows about feeling its way under the city right now on its way to time square and maybe another to central park अब बता रहे हैं कि probably संभवता एक लंबी tunnel जिसके रास्ते के बारे में कोई नहीं जानता nobody knows कोई नहीं जानता जो शेहर के एकदम time square पर जा रही है और हो सकता है दूसरी central park को जाती हो है ना बता रहे हैं वो tunnels के बारे में कि यह जो शेहर के बिलकुल कौन से वे में time square पर पहुँच रही हो या फिर बिलकुल central park पहुँच रही हो and maybe और हो सकता है because for so many people through the years grand central has been an exit और हो सकता है क्योंकि सालों से बहुत सारे लोगों के लिए grand central बाहर निकलने के लिए एक रास्ता रहा हो कैसा कौन सा बाहर निकलना a way of escape एक बच निकलने का रास्ता किस से बच निकलने का रास्ता हो सकता है वो यह modern world की परिशानियों से असुरक्षा से है ना insecurity war जो चीजों नोंने बताई थी उन सबसे निकलने का एक रास्ता रहा और वो सोच रहे हैं कि शायद हो सकता है ऐसा ही रहा हो मेरे संग भी इस तरीके की बाते हैं वो उनके दिमाग में आ रही है maybe that's how the tunnel I got into अब वो कह रहे है कि हो सकता है कि मैं भी इसी तरह की एक सोरंग में एक टनल में घुसा हूँ but I never told my psychiatrist friend about that idea लेकिन मैंने अपनी यह जो विचार उनके मन में आ रहे थे इस तरीके के वो अपने psychiatrist दोसको कभी नहीं बताए थे उनके कभी नहीं बताया था देखो बच्चो यह जो स्टोरी है यह imagination में चलती है फिर reality में आ जाती है तो आपको बड़ी patience इसको समझना होगा अभी यह सब उनके विचार चल रहे थे वो अपने मन में सोच रहे थे सब बात है कि कभी कभी मैं सोचता हूँ अब यह सारी बात है उन्होंने अपने जो psychiatrist फ्रेंड था उसको नहीं बताएं थी आगे क्या बता रहे हैं वो और प्याय यू Pare और कोने करन दो कोरीडर से मैं जा रहा था वो क्या हुआ बाई और मोड़ने लगा और निचे को बिलकुल Slide मतलब नीचे से बिलकुल धलान में जिससे तिरचा होने लगता है ना बिलकुल नीचे जाने लगा और मैंने सोचा कि कि वो वो थी मेरे पेरों की आवाज, मेरे फोट स्टेप्स की आवाज थी, और मुझे एक भी आदमी नहीं मिला, कोई और आदमी ऐसा नहीं मिला, जो मेरे पास से गुजराओ, यानि वहाँ पर वो सिर्फ अकेले ही चलते जा रहे थे, ठीक है? Then I hear that sort of a hollow roar, I hear that means open space and people talking, और फिर मैंने आगे की तरफ एक जो है आवाज सुनाई दी, उन्हें कुछ आवाज सुनाई दी, कैसी आवाज, जैसे खाली स्थान पर जो आवाज बातें करता है, कोई किसी हॉल में तो आवाज में गुंजती है न, तो ऐसी आवाज में उनको सुना सुनाई दी, क्या कि कोई खाली स्थान है और लोग क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, इस तरीके का उन्हें एक्स्पिरियंस हुआ, ठीक है, दा टनल टन शार्प लेफ्ट, और सुरंग जो थी, जो टनल थी, वो क्या हुआ, एकदम बाईं तरफ मुड़ गई, मैंने क्या किया, जो है, छोटी सी, जो सीड़ियां थी, उसके बाद क्या हुआ, मैं नीचे गया, है न, एकदम स्लाइड से होता हुआ, नीचे गया, और ग्यांड सेंटल स्टेशन की तीसरी मंजिल पर आप पहुँचा, अब वो आ गए हैं, ठीक है, तीसरी मंजिल पर, ठ है वो, for just a moment, कुछ छड़ के लिए मैंने सोचा, क्या सोचा उन्हों एकदम, I thought I was back on the second level, कि मैं जो है, second level पर पहुँच गया हूँ, मतलब उन्हों लगा कि मैं फिर से second level पर आ गया हूँ, but, I saw the room was smaller, लेकिन मैंने क्या देखा, कि वहां के जो room है, वो कैसे थे, छोटे थे, जैसे उपर उन्होंने देखे थे, और levels पे वैसे नहीं थे, छोटे थे, there were fewer ticket windows, और ticket की जो windows थी, वो भी कम थी, है ना, ज्यादा नहीं थी, and the train gates, और train के gates भी कम थे, जो वहां train उन्होंने देखी, वो उसके gate भी कम थे, और क्या देखा उन्होंने, वहां पे वो experience कर रहे हैं कि उपर क्या था, जो second level, first level पर देखा, और third level पर क्या था, ठीक है, and the information booth in the center was wood and old looking, और जो information booth था, वो कैसा था, लकड़ी का बना हुआ था, और कैसा लग रहा था, देखने में बहुत पुराना लग रहा था, पुराने टाइप का था, and the men in the booth wore a green eye shade and long back sleeve protectors, और जो आदमी वहां बैठा हुआ था, जो booth में आदमी था, उसने क्या किया था, उसने अपने आखों पर green eye shade पहना हुआ था, eye shade green क्या होता है, जैसे cap होती है, तो cap में जो है, green color का एक आगे की तरफ shadow लगा हुआ था, जिससे उनकी आखों को परिशानी से बचाया जासा कि वहां पर जो lamp थी आगे बताएंगे, lamp कैसी थी, वहां पर जो है, gas की lamp पे जल रही थी, तो उनसे उनकी आखों को harm ना हो, इसलिए उन्होंने green eye shade पहन रखे थे, ठीक है, और क्या पहन रखा था, और उन्होंने green eye shade and long black sleeve protectors और black sleeve protector भी पहन रखे थे, the lights were dim and short of the flickering, और light कैसी थी, light बहुत कम थी, धुनली थी, और यह जो जो है, flickering कर रही थी, यानि एक तरीकी से बिलकुल टिम टिम आ रही थी, ठीक है, then I saw why they were open flame gas lights, और उन्होंने, फिर मैंने देखा कि वे खुली, open flame बाली, खुली, जिसमें जोती जलती रहती है, वैसी light है थी, इसलिए उन्होंने वो eye shade और वो sleeve protectors पहन रखे थे, ठीक है, आईए आगे देखते हैं क्या हुआ, अब ये सब third level के बारे हम बता रहे हैं, वो third level पर उन्होंने क्या-क्या देखा, there were brass spirit tunes on the floor, अब उन्होंने क्या देखा, कि जो है, floor पर, पीतल के जो है, dust wind type, spirit tunes का मतलब, peak done, है ना, जिसमें थूखते हैं लोग अग, ठीक है, उन्होंने वहाँ पर देखे, on the floor, station के floor पर उन्होंने क्या देखा, कि पीतल के जो है, dust wind या पीकदान महाँ पर रखे हुए हैं, and across the station, a glint of light caught my eye, a man was pulling a gold watch from his waist pocket, अब उन्होंने क्या देखा, station के पार, मैंने एक रोष्णी की जलक देखी, है ना, एक रोष्णी देखी, एक आदमी ने क्या किया, अपनी जैकेट के pocket से, ठीक है, उसने क्या किया, अपने जैकेट के pocket से क्या निकाला, उसने, एक घड़ी निकाली, कैसी घड़ी थी वो, गोल्डन थी, a man was pulling a gold watch from his waist pocket, अपनी जो उनकी कमर से, कमर में जो जैकेट पहने होते है न, उस जैकेट में से उन्होंने एक अपनी घड़ी, गोल्ड की घड़ी निकाली, he snapped open the cover, glanced at his watch and front, उसने क्या किया, उस घड़ी पे अपनी नजर डाली, यानि उसने time देखा होगा, उसने वो घड़ी, कैसी होती है, वो जो घड़ी जेव से निकालते हैं, उसमें आना उपर से एक धकन लगा होता है, उसको ऐसे हटा के तब time देखते हैं, तो उसने धकन को खोल दिया, घड़ी के, और उस पर एक नजर डाली, और नजर डालने के वाट किया किया, उसने, watch, front, front मतलब होता है, बहुँँ चड़ गई, उसने मतलब ऐसे बहुँँ चड़ा ली, उसको देखके, he wore a derby hat, a black four button suit with tinny lepples, and he had a big black hand lever mask, अब वो क्या बता रहे हैं, कि वो जो आदमी था, वो कैसा था, वो उसने एक, डर्वी, जो है, head pen रखी थी, और एक काला, चार बटन वाला suit, जिस पर छोटी-छोटी, गरेवन की लटें थी, और उसकी बड़ी, काली, कैसी थी, बड़ी-बड़ी काली, मूचें थी, कैसी मूचें थी, विलकुल तिर्छी, हंडल जैसी मूचें थी, ठीक है, then I looked around and saw that everyone in the station was dressed like 1890 something, फिर मैंने अपने चारा तरफ देखा और पाया कि स्टेशन पर हारा अदमी 1890 की तरह कपड़े पहने हुआ है, यानि 1890 में जिस तरह के कपड़े पहने जाते थे, उस तरीके का कपड़े पहना हुआ है, ठीक है, अब आगे वो क्या बता रहे हैं, मतलब अब उन्होंने रिलाइज हो गया कि मैं कहां पहुच तरह किस जगह पहुच गया, 1890 में पहुच गया हूँ, I never saw so many beards, अब वो क्या बता रहे हैं, कि मैंने इतनी सारी डाड़ी और ऐसे जो है, फैंसी मूचें अपने लाइफ में कभी नहीं देखी थी, इस तरीके की मूचें वहाँ लोगों की तरह तरह की वो देख रहे थे, है न, उतनी जो है, उन्होंने कभी नहीं देखी, side ones मतलब, वो मूचें कैसी, एकदम गल मूचें उस तरीके की, गले टक फैली हुई, तिरची-तिरची जी, रुवाबदार इस तरीकी की मूचें उन्होंने कभी नहीं देखी थी, ठीक है, आगे वो क्या बता रहे हैं, आप उन्होंने क्या देखा, कि गाड़ी के दरवाजे में से एक औरत गई, वे, कैसे, बूट होते न, इसे, उपर तक बटन लगे हुए, उस तरीके की वो जूते पहनी हुई थी, और उपर बेड़ की जैसे टांग होती है न, उस तरीके की आस्थीन थी उसके कपड़ों की, और क्या पहनी हुई थी, स्कर्ट पहनी हुई थी वो, ठीक है, अब उन्होंने क्या देखा, बेक ओफ हर, उसके पीछे, आउट अन्द ट्रेक्स, ट्रेक पर उन्होंने कुछ दिखाई दिया, वो अपने उसकी जलक देख ली उन्होंने, जो ट्रेक है, ट्रेन का ट्रेक है, उन्होंने क्या देखा, अब उन्होंने क्या देखा, उन्होंने उसके पीछे पट्री पर एक इंजन की जलक आई, एक बहुत से, बहुत छोटे से, कोरियर एंड आईव्स का लोकोमोटिव इंजन, एक कीप की तरह की चिमनी के साथ, उनको वहाँ पर दिखाई दिया, ठीक है, with a funnel, shape, stack, and then I knew, और तब मैं जान गया, अब उन्होंने विश्वास हो गया, to make sure, to make sure, अब अपने विश्वास को पक्का करने के लिए, वो क्या करेंगे, आगे देखो, I walked over to a news boy and glanced at the stick of a paper at his feet, ये पूरी तरीके से sure होने के लिए, ये सुनेश्यत करने के लिए, कि मैं आई गया हूँ, third level पर, तो वो क्या कर रहे हैं अब, कि मैं अखवार बेचने वाले लड़के के पास गया, और उसके पैर के पास रखे अखवारों का जो धेर रखा था, उसमें उन्होंने एक glance, एक नदर डाली, उसको देखा उन्होंने, ठीक है, क्या देखा उन्होंने अब उस पर, at the stack of the paper at his feet, it was the world and the world hasn't been published for years, वो कौनसा अखवार था, वो अखवार था, और ये सालों से जो है छपा नहीं था, अब उन्हें विश्वास हो गया, the world hasn't been published for years, the lead story said something about president Cleveland, अब वो जो story थी उसमें, जो मोख्य प्रेस्ट पर चपी हुई थी, गड़ना, headlines जो थी, तो वो क्या थी, रास्टपती, Cleveland, Cleveland के बारे में, कुछ लिखा था उसमें, ठीक है, अब उन्होंने ये चीज देख ली, कि अब तो भई, मैं third level पर ही आ गया हूँ, ये सब चीज़ें अभी तो हैं ही नहीं, है ना, I have found that front page, since the public library files and it was printed June 11, 1894, मैंने ये पहला प्रस्ट पब्लिक लाइवरेरी की फाइलों में ढूंड लिया है, और ये 11 जून 1894 में छपा था, ठीक है, अब इनको ये बात, उन्होंने ये चीज उन्होंने देखी थी, कहां देखी थी, पब्लिक लाइवरेरी में उन्होंने ये चीज देखी थी, I turn towards the ticket window, knocking that hair, मैं जो है, कहां गया, उसकी ticket window पर गया, है ना, जहां पर जो है, ticket मिलती थी, उस खड़की की तरफ, वो मुड गये, अब उन्होंने यहां क्या देखा, विंडो, knocking that hair, on the third level at Grand Central, I could buy a ticket that would take Luisa and me anywhere in the United States, we wanted to go, तो, अब वो कह रहे हैं कि ये मैं जानता था, कि मैं यहां वेट ticket खरी सकता हूँ, जो Luisa और मुझे, United States में, जहां हम जाना चाहें, वहां कहीं भी हमें ये ले जा सकती है, ठीक है, हम कहीं भी आ सकते हैं, in the year 1894, और year कौन सा होगा, 1894 में, यानि मैं 1894 में अब ट्रेवल कर सकता हूँ, इस तरीके का उन्हें अब विश्वास हो गया, कि मैं और Luisa अब हम कहीं भी जा सकते हैं, क्योंकि अब तो नहीं थर्ड लेविल मिल गया, अब 1894 की ट्रेन पकड़ेंगे यहां से और कहीं भी चले जाएंगे, I wanted two tickets of Gillsburg, Illinius have, अब बता रहे हैं कि मुझे क्या चाहिए था, दो टिक्ट चाहिए थी, Gillsburg, Illinius के लिए, मैं चाहता था, मैं चाहता था कि Luisa मेरे लिए, वो जो है, टिकेट मुझे वहां से अब मिल जाएं, अब आगे क्या होता है, आगे क्या रहे हैं, have you ever been there, क्या आप कभी वहां गए हैं, it's a wonderful town, still with big old farmer houses, वहां अब भ बड़े जो है, farmers के घर हैं, और बड़े-बड़े lawn हैं, है न, वो जहां की वो जिस टाउन की बात कर रहे हैं, बड़े-बड़े lawn है, and the tremendous trees whose branches meet overhead the roof of the street, और क्या बता रहे हैं वो, कि वहां के जो पीड़ हैं, बहुत विशाल काय पीड़ हैं, जिसकी टेहनियां, उपर जाकर मिल जाती हैं, और क्या होता है, गलियों पर एक छट का काम करती हैं, जहां पर बहुत सारे प्यूर होते हैं जंगलों में, वो दोनु तरफ से सडक के अगर लगे हो, वहां से आप कभी गुजरे हो, तो देखाओ कि वो बिलकुल कैसा बना लेते हैं, एक छट जैसी बना ले होती थी, एज नॉर्मल से और दुगनी लंबी होती थी, और पीपल सेट आउट ओन देयर लॉन, लोग अपने बाहर लॉन में बैठते थे, अब वो बता रहे हैं कि वहां टाउन में होता क्या था, दा मैं स्मोकिंग सिगार, एंड टॉकिंग क्वाइटली, आदमी सिगार पी थे और धीमे धीमे बातें करते थे, और वुमें वेविंग पाम लीफ फैंस, और वुमें जो होती थी, वो क्या करती थी, वो जै पाम लीफ के बने हुए पंके जलती थी, विद दा फायर फ्लाइज ओल अर राउंड, और चारों तुरफ जुगनू ओरते थे, इन आप पीसफुल वर्ड, और वहाँ जो क्या था, एकदम शांती थी, उस जो शांत वातावरन था, शांत संसार था वहाँ पर, वहाँ इतनी अच्छी चीज़ें उन्होंने बताई, तु बी बैक, there with the first world war, still 20 year off, and world war second over 40 year in the future, I wanted two tickets for that, अब बता रहे हैं कि वहाँ पर वापस जान अब वो किस टाइम में वापस जाना चाहते थे, जबकि पहला विश्युद 20 साल दूर, और दूसरा विश्युद 40 साल भविश्य में था, यानि ये पहले विश्युद से भी, बात पहली हो गई, कि पहला विश्युद 20 साल दूर था, और दूसरा विश्युद 40 साल में था ठीक है तो मैं वहाँ जाने के लिए दो टिकेट चाहता था अब वह उस जगे वापस जाना चाहते थे वह अपनी और अपनी पत्नी के लिए चाहते थे कि वह वहाँ पर पहुंच जाएं वह वहाँ पर कितना अच्छा उन्होंने एटमस्विर बता रहा है ऐसी सब टीजे थी तो इस चरहें वह वहाँ पर जाना चाहते थे ठीक है आप देखिए अब बता रहा है कि वहाँ पर जो व्यक्ति बैठा हुआ था जो किलर था उसने क्या किया किराए का हिसाब लगाया फिर उसने मेरी टोपी के फैंसी फीते को देखा परंतु उसने किराए का फिर से हिसाब लगा लिया और वह बता रहे हैं कि मेरे पास जो एनफ पैसा था मेरे पास उतना परियाद पैसा था कि मैं जो है दो टिकेट ले सकूं लेकिन एक तरफ की लोटने का नहीं था सिर्फ जाने का था बट वेन आई कांटेड आउट दा मनी एंड लुगड़ अप ते किलर्क वाज स्टेरिंग एट मी और पांतु मैंने जब पैसे गिने और उपर देखा तो वह किलर्क मेरी तरफ गूर रहा था अब वो ऐसे देख रहा था कि बई पता नहीं क्या हो गया अब वो क्यों गूर रहा था इसलिए गूर रहा था ही नोड़ेड एट दा बिल्स डेट आंट मनी मिस्टर ही सैड उसने क्या किया उसने बिल दिखाया मुझे में तक गूर रहा था ना तो उसने जो है नोटों को देखा और सिरह लाया और क्या का श्रीमान यह पैसे नहीं है यह पैसे है ही नहीं तुम यह क्या दे रहे हो मु सब्सक्ति 1894 में यह अपनी करेंसी दिखा रहे थे है ना ही सैड एंड इफ यू आ ट्राइंग तू स्किन मी यू वांट गेट वैरी फार एंड ही ग्लेंज एड़ दा कैस्ट डॉर बिसाइड हिम आ उसने क्या उसने क्या है श्रीमान यह पैसा नहीं है और अगर आप जिसमें उसकी पैसे रखी हुए थे उसकी तरफ वो देखने लागा उसने कहीं यह यह मेरी इस डॉर को लूटने आया उस तरीके से बाते करके मिससे कैश डॉर जो थी उसके बगल में जो थी उसको वो देखने लागा Of course the money was old style bills Half again as big as the money we use nowadays अब वो उसको अब समझ में आया कि भई सही बात है जब वो 1894 की बात कर रहा है तो इस समय कि जो करेंसी है वो कैसे चल रहेगी है ना तो वो क्या कह रहे है कि of course पैसा पुराने किसम के नोटों में था यानि जो पुरानी करेंसी थी उस टाइप का था आधा उतना बड़ा जैसे नोट हम आजकल उपियोग में लाते हैं जैसे नोट आजकल चलते हैं उसका वो आधा भी उससे ज़्यादा बड़ा था वो ठीक है and different looking और देखने में भी कुछ अलग तरीके का था भी हो गई उस्तमें की करेंसी थी there's nothing nice about jail even in 1894 अब उसने सोचा कि जल्दी से बाहर निकलो मुड़ा उसने जल्दी से बाहर निकलो कि 1894 में भी जेल कोई अच्छी जगे नहीं थी बैगे प्रेजंट में जाओ चाहे टाइंग मसीन में बैठके पास्ट में चले जाओ फिर जेल जाओ जेल तो बुरी जगे होती है तो उसने का कि 1894 में भी जेल कोई अच्छी जगे नहीं थी अब आगे बताते हैं वो That was that I left the same way I came और बात यही थी भई और बात यही थी और मैं तो भईया जिस रास्ते से गया था उसी रास्ते से अब वापस आ गया भागया आया महां से ठीक है Next day During lunch hour I drew 300 dollars out of the bank Nearly all we had and bought old style currency That really worried my psychiatrist friend अब वो क्या बता रहे हैं कि अगले दिन दुपैर में खाने के समय मैं जो बैंक गया ठीक है और मैंने बैंक से क्या करा 300 dollars निकाले लगवक सारा पैसा जो मेरे पास था यानि जितना पैसा था वो सब निकाल लिया और पुराना किसम की जो करिंसी थी उस वो मैंने खरीद ली ठीक है मतलब उन्होंने नई करिंसी देखे अपनी पुरानी किसम की जो 1894 में चलती थी उस तरहें की करिंसी उन्होंने खरीद ली That really worried my psychiatrist friend और मेरा जो psychiatrist friend था उसके लिए यह बहुत चिंता की बात थी वो बहुत चिंतित हो गया उसे बड़ी चिंता होई यू can buy old money at almost any coin dealers but you have to pay premium my 300 dollars bought less than 200 in old style bills अब वो बता रहे हैं की आप किसी भी ऐसे वेक्ती से जो सिक्के देता है वो dealer होता है पैसे जो बदलता है उससे आप अपनी currency बदलवा सकते हैं लेकिन आपको क्या देना होगा मैंने अपने 300 dollars दिये तो उसके बदले में उन्होंने 200 से भी कम पुरानी note मुझे दिये है ना but I didn't care लेकिन मुझे परवा नहीं थी ठीक है जितने मिल गई मुझे परवा नहीं थी आप वो आगे क्या बता रहे है eggs were 13 cents a dozen in 1894 कि 1894 में अंडे 13 cents प्रती दर्जन मिलते थे मैं तो आप जा रहा हूं 1994 में वह तो बहुत सस्कता योगता तो कोई बात नहीं कम पैसे मिले तो कि वहां तो अंडे 13 cents के एक दर्जन मिल जाते हैं तो आराम से गुजारा हो जाएगा इसलिए कम दिये तो कोई बात नहीं ठीक है अब आगे क्या बता रहे हैं वह बट आई नेवर अगें फाउंड दा कॉरिडोर डेट लीड्स टू दा थर्ड लेविल एट ग्रांड सेंटरल स्टेशन अब वह कह रहे हैं लेकिन मुझे ग्रांड सेंटरल स्टेशन की वह तीसरी मंजिल जो जिस पर मैं गया था वो अब जो उनकी पत्नी है लुईसा उसके बारे में बता रहे हैं कि जब मैंने लुईसा को इस सब कुछ बताया तो वह काफी चिंतित हो गही कोई भी चिंतित हो रहागा वह वाइस उसने मना किया होगा अब आगे देखते क्या होता है एंड डिडंट वांट मी तू लुक फ जाया चिंतित नहीं होंगे और नहीं उसको बहुत जादा तलाश करेंगे ठीक है अब उसको उन्होंने मना कर दिया उसने and after a while I started और कुछ दिनों बाद मैंने भी वो बंद कर दिया लेकिन उनको मिला ही नहीं तो उन्होंने भी वो ढूनना बंद कर दिया I went back to my stamp और मैं जो है अपनी stamp collection पर वापस आ गया फिर से अपनी stamp को collect करने लगा but now were both looking every weekend because अब क्या हो रहा था उन्होंने उससे में तो बंद कर दिया और अपनी टिकेट कलेक्शन था उसके पास वह वापस आगे दुबारा अपनी को collect कर लगे परन्तु अब हम दोनों तलाश कर रहे हैं कौन वह और उनकी पतनी दोनों अब देखिए आगे बताएंगे वह ऐसा क्यों कर रहे हैं है ना बहुत टिसपरेडbn देखिए अब इनका प्रेंड है सैम वेलेनर वह गायव हो गया नोवडी नुवर्स कोई नहीं जानता कि वह कहां चला गया है सैम नाम का दोस्ते यह पता है क्यों नहीं ज है उनका सायकेटरीस फ्रेंड है वह गायव होगया है अब कि सी को नहीं पता कि वो कहां है ठीक है but I sort of suspect because Sam's a city boy पर मुझे कुछ शक हुआ क्योंकि Sam जो है एक सहरी लड़का है है न and I used to tell him about the Gillsburg I went to school there and he always said he liked the sound of the place मैं वो एक city का लड़का है और मैं जो है Gillsburg में ही पढ़ा हूँ मैं उसके बारें बातें बताता रहता हूँ मैं वहाँ पढ़ा लिखा था तो उसे हमेशा ही वहाँ की बातें बहुत अच्छी लगती थी है न और वो बड़ा अच्छा sound करता था वहाँ की सब बातें सुनके उसे वो सब चीजे है वो शांती वो पेड़ पौदे वो सब चीजे जो मैं बताता था तो उसे बहुत पसंद आता था वो सब कुछ है न and that's where he is all right in 1894 और वह वही है बिलकुल ठीक 1894 में अब उन्हें कैसे बता लगा कि उनका जो फ्रेंड है Sam वो वही है देखिए आगे बताएंगे उनको कैसे बता लगा because one night first thing with my stamp collection क्योंकि एक राद जब मैं अपने stamp collection के साथ जो है व्यस्त था अपने उसमें लगे हुआ था first thing with my stamp collection नहीं बिना किसी उद्देशे के बस ऐसी उसको टटोलना उसको देखना है न तो मैं उसमें व्यस्त था तो क्या हुआ I found well मुझे कुछ मिला ठीक do you know what a first day cover is आप देखिए हमने शुरू में बात की थी कि first day cover के बारे में आपको बताएंगे तो आप समझ जाओ ये हमें बताने वाले हैं खुद चारली कि first day cover होता क्या है ठीक है आप वो क्या कह रहे हैं do you know what a first day cover is क्या आप जानते हैं कि first day cover क्या होता है when a new stamp is issued जब एक नई टेकरड इशू होती है जारी होती है stamp collectors buy some and use them to mail envelops to themselves on the very first day of sale क्या होता है कि जब ticket जारी होती है उसी समय जे ticket collectors होते है जिनको अच्छा लगता है ticket को इखटा करना वो उन्हें खरी देते हैं और क्या करते हैं और उसकी बिक्री के पहले दिनी क्या करते हैं एक envelop में उसको लगाते हैं ठीक है और उसको अपना नाम डाल देते हैं ठीक है एक लिफाफ़ा लेते हैं उसको अपने पते पेज़ देते हैं तो ये प्रूफ ओजाता है पोस्ट ओफिस की महर लग जाती है कि ये उस दिन इशु एज़ी तो हमारे पास first day का ये है तो इसलिए उसको बोलते हैं first day cover they are never opened और ये जो first day cover होते है वो कभी भी खोले नहीं जाते हैं you just put blank paper in the envelope क्योंकि उसके अंदर जो है खाली काज़ डाला जाता है उसे envelope पे तो केबल उसको collection में ही रखा जाता है है ना यह ticket collector होते हैं वो लोग करते है यह काम जिनको अच्छा लगता है इस तरीके की ticket security करना अब देखिए आगे क्या होता है that night यह आप पढ़ लीजिएगा समझ लीएगा अच्छे से की first day cover होता क्या है यह आप से पुछा जा सकता है that night among my oldest first day covers I found one that shouldn't have been there अब वो कह रहे हैं कि उस रात को मेरे सबसे पुराने सबसे पुराने जो उनके envelop थे उनने मुझे एक लिफाफा मिला और कैसा लिफाफा मिला जो वहाँ नहीं होना चाहिए था वो कह रहे हैं कि मुझे मेरे जो पुराने envelop पढ़े होई थे जो first day cover थे सारे उनके अंदर मुझे एक ऐसा लिफाफा मिला जो वहाँ नहीं होना चाहिए था but there it was लेकिन वो वहाँ पर था अब वो बता रहें क्या था it was there वो वहाँ इसलिए था because someone had mailed it to my grandfather at his home in Gilsvork क्योंकि वो वहाँ इसलिए था कि वो किसी ने mail किया था मेरे दादा जी को कहां पर जहां उनका घर था उस टाउन में Gilsvork को आप देखिए वो क्या बता रहे थे कि 1894 में उनका जो दोस्त है वो चला गया है maybe time machine है कुछ है अब यह जो कहानी है बच्चों यह imaginary है कुछ इसमें मन गढ़ंत कहानी है पूरी यह कोई सत्य तो है नहीं तो वो कहने है कि जो letter लेखा था वो किसी ने मेरे दादा जी को लेखा था तो 1894 में अब यह तो वहां होंगे नहीं इनके दादा जी होंगे वहां पर तो इसलिए और इनके दादा जी ने क्या किया था इनके दादा जी नहीं stamp collecting का इनको hobby डलबाई थी है ना तो इनके दादा जी के address पर वो letter पहुँचा था इसलिए वो इनके पास इस समय था that's what the address on the envelope said envelope का जो address था उसी ये पता लग रहा था कि किसी ने वो मेरे दादा जी के पते पर भेजा है and it had been there since July 18 1894 the postmark showed that और वो वहाँ पर और ये 18 July 1894 से वहाँ पर था दाग घर की महर से क्या हो गया था ये साबित हो गया था 1894 से था yet I didn't remember it at all लेकिन फिर भी मुझे बिलकुल याद नहीं आया उनको ये बिलकुल याद नहीं आया कि शायद मैंने कभी ये कलेक्ट किया हो ठीक है the stamp was a six cent और उस पर six cent की stamp लगी हुई थी dull brown color की है ना dull brown color की stamp लगी हुई थी वहाँ पर six cent की with a picture of president Garfield naturally when the envelope came the granted in the mail it went right into his collection and stayed there till I took it out and opened it अब वो बता रहे हैं कि वो जो scent थी वो कैसी थी भूरे रंकी थी जिस पर राष्ट पर थी Garfield की जो है picture थी अब वो किरा naturally जब मेरे दादा जी के पास ये जो है letter post के जो आया होगा तो सीधे ही उनके किसमें चला गया होगा जो उन्होंने collection किया हुआ था उसमें चला गया होगा और ये वहीं रहा गया और मैंने जब इसको निकाला और खोला उन्हों निकाला ही नहीं जब तक उन्होंने खोला ही नहीं उसको तो क्या था अंदर कागज खाली नहीं था और इस पर लिखा हुआ था Till I took it and opened it मैंने उसको लिया और खोला था The paper inside wasn't blank It read वो paper खाली नहीं था उस पर कुछ लिखा हुआ था यानि वो first day वाला नहीं था वो कुछ चक्कर था देखिए आगे बताएंगे अब उसमें क्या लिखा हुआ था देखिए यहाँ पर address लिखा हुआ है उन्होंने अपना आगे लिखा है Charlie I got to wishing that you were right मैं चाहता रहा था कि तुम ठीक थे Then I got to believing you were right फिर मैं विश्वास करने लगा था कि तुम ठीक थे And Charlie, it's true I found the third level और Charlie, यह सच है मुझे तीसरी मंजिल मिल गई है I have been here two weeks मैं यहाँ पर दो हफ्थे से हूँ And right now, down the street at the dailies Someone is playing a piano And they are all out on the front porch singing Sing Nale home अब वो बता रहे हैं कि जो है मैं दो सप्थे से हूँ और एकदम अभी डेलीज के पास गली में कोई प्यानू बजा रहा है और वे सब क्या कर रहे हैं सामने जो बहार जो बैठे हुए है और गाना गा रहे हैं Sing Nale home ठीक है? इस तरीके गाना गा रहे हैं I am invited over for laminate और मुझे क्या किया है? मुझे नीवू के शर्वत के लिए invite किया गया है बुलाया गया है आगे क्या बता रहे हैं वो? आगे क्या रहे हैं Come on back Charlie and Louisa Keep looking till you find the third level It's worth it believe me अब वो क्या क्या रहे हैं? कि जो है Charlie and Louisa तुम यह आ जाओ और खोजते रहो जब तक तुम्हें तीसी मंजिल नहीं मिले यह खोजने के लायक है मुझ पर विश्वास करो यानि अब उनका जो psychiatrist friend था वो भी वो तो उसे तो मिली गया वो तो पहुँची गया उनके गाओं में गिल्सवर्ग में है ना? Then note is signed Sam और वहाँ पर क्या था Sam के हस्ताक्षर हो रहे थे उस पर ठीक है? At the stamp and coin store I go to अब क्या हुआ? जिस ticket और सिक्कों की दुकान पर मैं जाता हूँ अब उन्हें बता है कि जिस पर मैं जाया करता हूँ अपनी जैसे पहले जो गई थे ना? चेंज कराने के लिए अपनी करेंसी तो बता रहे हैं जिस ticket और सिक्कों की दुकान पर मैं जाता हूँ I found out that Sam bought $800 worth of old style currency तो वहाँ मुझे पता चला कि Sam ने जो है 800 पुरानी जो करेंसी है वहां से खरी दी है $800 की पुरानी करेंसी वहां से खरी दी है अब उसे बड़ा आश्यर हुआ कि मतलब Sam ने विश्वास कर लिया उसकी बात का और उसको थर्ड लेविल मिली गया अब उसके ये भी प्रूफ भी मिल गया उसकी Sam ने वहां पर क्या किया था $800 की करेंसी वहां से एक्सचेंज कराई थी यानि पुरानी करेंसी ली थी नई करेंसी दे के Debt ought to set him up in a nice little hay अब वो कह रहे हैं कि वह एक अच्छा हे मतलब होता है चारा भूसा तो एक अच्छा चारे का बिजनिस कर लेगा मतल है feed and grain बिजनिस चारे का घास का और अनाज का जो है बिजनिस कर लेगा महां पर He always said that what he rely with he could do and he certainly can't go back to his old बिजनिस अब वो कह रहे हैं कि वो हमेशा से कहता था कि वो वास्तम में ये करना चाता था क्या करना चाता था गाउं में रहना चाता था इस तरीके का बिजनिस करना चाता था है ना तो वो वहाँ पर पहुंच गया है और 800 डॉलर्स की करेंसी लेके गया है तो पुराने जवान में साइकाट्रिस होते नहीं थे, तो अब वो पुराना बिजनिस तो महां कर नहीं सकता, not in Gillsburg, और Gillsburg में तो बिल्कुल भी नहीं, in 1894, his old business, और 1894 में उसका वो बिजनिस तो चलेगा नहीं, जो पुराना था, यहां पर जो था, साइकेट्रिस था वो, why Sam was my psychiatrist, क्यों Sam मेरा साइकेट्रिस था, तो यहां पर यह स्टोरी खतम हो जाती है, थीना सस्पेंस से बरी हुई, तो चलिए, आप अच्छे से पढ़िए, समझे इसको, thanks for watching.